Hey guys, what's up? It's your baby boy. तो गीत को वापस लेके आता है और उनकी शादी हो जाती है. Conspiracy theory ये कहती है कि ये जो पूरी film के सारे incident है, ये सब गीत ने plan किया था और पूरी film गीत के इशारों पे चल रही थी. गीत एक बहुत ही बड़ बोली लड़की थी और वो बहुत बगबग करती थी पर वो दिमाग की पैदल नहीं थी, वो बहुत ही intelligent लड़की थी. जब वो ट्रेन पे चड़ती है तो वो देखती है वहाँ पे आदित्या पहले से ही बैठा रहता है. वो आदित्य को बाइफेस पहले से जानती थी, क्योंकि आदित्य एक बड़े बाप का लड़का था. आदित्य की फैमली थी, वो हमेशा न्यूज और मीडिया में रहती थी, च्छाई रहती थी, क्योंकि लास्ट येर उसके पिता का देहान्त हुआ था, और उसकी जो मदर थी, वो किसी के साथ भाग गई थी. उसकी जो कमपनी थी, उस टाइम क्राइसिस में चल रही थी, तो सारा मीडिया कवरेज आदित्या और आदित्या की फैमली पह था. बाइफेस तो वो आदित्य को जानती थी, गीद का लकचमका, आदित्या उसी की ट्रेन में, उसी की सील्ट पे मिल गया उसको. गीत तो खुश हो गई अरे वा यार एक अमीर लड़का मिला है ये आदित्य के साथ इंटरैक्ट करती है और ऐसी situation होती है कि इसकी train छूट जाती है पर आदित्य एक अच्छा लड़का निकलता है guys वो गीत की help करता है कोई और लड़का होता तो उस situation का फाइदा उठाता पर उनके बीच पे कुछ भी होता नहीं है like nothing sexual पूरी जर्नी के दौरान गीत को realize होता है यार आदित्य इतना अच्छा लड़का है और आदित्य जब खुद अपनी identity reveal करता है तो गीत उसको कहती है oh you are आदित्य कश्यप जिसकी mom भाग गई थी फिर उससे कहती है sorry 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 but सच बात तो यह है कि गीत उस टाइम एक genuine reaction देना चाती थी कि मैं तुमको नहीं जानती हूँ बट सच बात तो यह है गीत पहले से ही उससे जानती थी वो क्यूंकि वो already famous था जब वो आदित्य के साथ travel कर रही थी आप देखोगे पूरी फिल्म में कभी भी अंशुमन का call नहीं आता गीत को यह 2007-08 की कहानी है और उस टाइम बटन वाले फोन चलते थे कौन सा boyfriend इतना बेफकूफ हो गयार इतने दिन से तुम्हारी बंदी तुमसे दूर है ना तुम एक पर उसको call कर रहे हो ना message कर रहे हो पूरी movie throughout the movie आप देखोगे कि कभी भी अंशुमन का गीत को call नहीं गीत ही बस दिन बार अंशुमन अंशुमन करती रहती है तो जब वो आदित्या से मिलती है उसको यह रियलाइज हो जाता है कि अंशुमन एक अच्छा लड़का नहीं है उसके लिए पर क्या होता है ना जब आप किसी और को like करते हो और आपको लगता है कि वो आदमी आपक पर गीत का जो दिल था वो अंशुमन पर लगा हुआ था तो गीत जब सेफली घर पहुच जाती है उसके बाद वहां से जब अपने घर से भागती है और अंशुमन से मिलती है और अंशुमन उसका दिल तोड़ देता है गीत वहीं पर रुख जाती है और बार-बार अंशुम उससे प्यार नहीं करता, तभी तो पूरी फिल्म में वो कभी गीत को कॉल भी नहीं करता है, ना उसका हाल चाल लेता है, इतने दिन से गीत गायब है, किसी दूर से लड़के के साथ घूम रही है, like he doesn't care, ना कभी वो गीत को कॉल करता है, ना उसको चेक करता है, जब अंशु जाएगी, तो गीत के फैमिली वाले गीत से पूछते हैं, बेटा तु घर कब आ रही है, तु घर कब आ रही है, तो कहरी है मैं आ जाओंगी, मैं आ जाओंगी, मैं आ जाओंगी, मैं बस आ रही हूं, मैं आ रही हूं, गीत भी अपने घर वालों को गोली दे रही थी, कि मै आदित्या के साथ पर आदित्या तो अपनी लाइफ में मस्था वो तो मस्थ अपनी कंपनी चला रहा था गीत को भी दूआउट दा जर्नी ये रियलाइजेशन हो गया था कि आदित्य उससे सच्चा प्यार करता है क्योंकि अगर कोई लड़का किसी लड़की के साथ इतने दिन से ट्रैविल कर रहा है इतने अलग-अलग शेहर जा रहा है और गाना गा रहा है और वो ऐसी-एसी सिचुएशन में है जहां कहीं भी लड़की को फाइदा उठा सकता है पर वो कभी भी गीत के तरफ गलत निगाहों से भी नहीं देखता ना उसे टच करता है तो गीत को रियलाइज हो गया था कि आदित्या इस दा वन और आदित्य भी उससे प्यार करता है पर वो कभी भी नहीं बोलेगा गीत को कि वो उससे प्यार करता है क्योंकि आदित्य बहुत ही शाय लड़का है और एक नंबर का गोचु है गीत एक प्लान मनाती है कि अब तो अंशुमन ने मुझे छोड़ दिया अब मैं क्या करूँ मैं अपने घर वालों को भी गोली दे रही हूं कि मैं आदित्या के साथ हूं मैं आदित्या के साथ हूं ये एक प्लान मनाती है कि इसको समझ में आ जाता है कि आदित्या ऐसे तो कभी नहीं बोलने वाला अब मैं एक प्लान मनाती हूं मैं अपने घर वालों को ये पट्टी बढ़ाती हूं वो अपने घर वालों को फोन करके बताती है कि आदित्य भी मुझसे प्यार करता है पर वो कभी भी मुझसे आ के बोलेगा नहीं और ना मुझे कभी प्रपोस करेगा ये पूरा प्लान गीत ने प्लान किया था अपनी family को बताया था कि आदित्य एक बहुत ही अमीर लड़का है और एक बार आदित्य के साथ मैं सेट हो ग पूछते हैं जबकि उनको clearly पता होता है कि गीत कहा है और फिर उसके बाद आदित्य को यह realize होता है कि बिटा यही मौका है और आदित्य जाता है गीत के पास फिर उसको लेने जाता है पर वहां पे भी गीत बहुत impressed होती है कि आदित्य उसको कभी भी use नहीं करता as an object कितरा नह टाइम लगता है ठीक है तो गीत के दिल में अंशुमन के जो फीलिंग्स थी उसको वो प्रोसेस कर रही थी और वो पूरी तरह से completely move on नहीं कर पारी थी क्योंकि वो heal नहीं हो पारी थी अधित डर जाता है कि अब मैं क्या करूँ कि इसकी family तो मेरे पे इलजाम लगा रही है तो इसलिए वो उनसे कह देता है कि हाँ गीत भी मेरे साथ है और फिर जब वो गीत को ले के वापस घर आता है तो family को पता है कि ये दोनों साथ में आ रहे हैं और वो पहले से ही शादी की तैयारिया स्टार्ट कर देते हैं सो गाइस देखा आपने ये पूरी चीज गीत ने प्लान की थी to get आदित्या सब्सक्राइब और फॉलो फॉर मोर